इस वीडियो में बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज़ के बीच में होने वाले पहले टी ट्वेंटी मैच के बारे में। उसके पहले दोनों ही टीम के बीच में तीन ओडीआई मैच की सीरीज हुई थी, जिसको ऑस्ट्रेलिया ने तीन जीरो से विन किया था। उसके पहले दो टेस्ट मैच की सीरीज हुई थी, जिसमें एक एक की बराबरी भी वो सीरीज ख़त्म हुई थी। अब ये तीन टी ट्वेंटी मैच की सीरीज है, जिसमें एक बार फिर से आपको काफ़ी अच्छा मुकाबला देखने को मिलेगा। ओडीआई हमने कवर नहीं किया था क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है ओडीआई में वेस्ट करने के लिए। वर्ल्ड कप हमने ओडीआई वाला कवर किया था, वो इंपॉर्टेंट सीरीज़ थी, लेकिन बाकी जितने भी ओडीआई मैचेज होते हैं आठ घंटे हम लोग उसमें नहीं इन्वेस्ट कर सकते हैं। आजकल टी टेन मैचेज होते हैं, डेढ़ घंटे में रिजल्ट आ जाता है, तो जितना प्रॉफिट हम ओडीआई में कमाएंगे उससे कहीं ज़्यादा प्रॉफिट हम टी टेन में भी कमा सकते हैं। तो आपको अपने टाइम को हमेशा सेव करने पे फोकस रखना चाहिए। इस मैच की अगर मैं बात करूं, ये होने वाला है होबार्ट के मैदान में। बिग बैश लीग में आपने देखा होगा होबार्ट के मैदान में क्या कुछ होता था। यहाँ पे अगर मैं इंटरनेशनल मैच की बात करूँ तो 160 का एवरेज है। डोमेस्टिक की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे 167 का एवरेज है। रन बहुत अच्छे खासे बनते हैं। बैटिंग फर्स्ट और बैटिंग सेकंड दोनों ही टीम्स यहाँ पे विन करती है, यानी ऐसा कुछ भी नहीं है कि टीम टॉस जीत करके पहले फील्डिंग ही करेगी या तो बैटिंग ही करेगी। उस समय जो पिच रिपोर्ट होगी उसके अकॉर्डिंग टीम डिसीजन ले सकती है। आगे चलते हैं, रिसेंट मैचेस जो इस वेन्यू पे हुए हैं वो आप देख सकते हो। इंटरनेशनल मैच वेस्ट इंडीज़ और आयरलैंड का हुआ था, यहाँ पे 146 बनाया था वेस्ट इंडीज़ ने, आयरलैंड ने इसको 9 विकेट से जीत लिया था। पेसर्स को ही यहाँ पे ज़्यादा विकेट्स मिलते हैं, वैसे इस मैच में स्पिनर को ज़्यादा विकेट्स मिले थे, बट जनरली पेसर्स को यहाँ पे ज़्यादा विकेट्स मिलते हैं, देख सकते हो। 132 बनाए स्कॉटलैंड ने, यहाँ पे जिम्बाब्वे ने चेस कर लिया। स्कॉटलैंड ने यहाँ पे 176 बनाए, आयरलैंड ने चेस कर लिया, वेस्ट इंडीज़ ने एक सौ तिरपन बनाया, जिम्बाब्वे चेस नहीं कर पाई। तो ये जितने भी मैचेस लास्ट के चार हुए हैं बहुत बड़ी टीम के बीच में नहीं हुए हैं, इसलिए यहाँ पे आपको बड़ा स्कोर नहीं दिख रहा है। ऑस्ट्रेलिया अगर पहले बैटिंग करती है तो बड़ा स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। इस वेन्यू पे ग्लैन मैक्सवेल का अच्छा रिकॉर्ड है, ब्रैडन किंग का अच्छा रिकॉर्ड है, जोनाथन चार्ल्स का अच्छा रिकॉर्ड है, जैसन होल्डर का ठीक ठाक है, मतलब अच्छा क्या कहा जाए, कुछ खास ऐसा नहीं है। जोनाथन चार्ल्स का फिर भी ठीक है। अल्जारी जोसेफ इंपॉर्टेंट रहेंगे, जैसन होल्डर काफ़ी अच्छी फॉर्म में है। आगे चलते हैं, अगर मैं बात करूं और कुछ स्टैट्स की, मिचेल मार्श काफ़ी अच्छा करते आ रहे हैं, ट्रेविस हेड की अच्छी फॉर्म है, पूरन की अच्छी फॉर्म है, ब्रैडन किंग की अच्छी फॉर्म है, जैसन बेहरेनडॉर्फ की अच्छी फॉर्म है, सीन अबोट की अच्छी फॉर्म है, अकील हुसैन की अच्छी फॉर्म है, रोमारियो सेफर्ट की अच्छी फॉर्म है। इसीलिए ये सभी इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी जो खेल रहे थे पूरन वगैरह वो नहीं खेल रहे हैं। अब यहाँ पे प्लेयर्स बैटल देख सकते हो। आंद्रे रसेल ने मार्कस स्टोइनिस को ग्यारह बॉल में दो बार आउट किया है। अल्जारी जोसेफ ने डेविड वार्नर को पंद्रह बॉल में दो बार आउट किया है। जैसन होल्डर ने तेईस बॉल में दो बार आउट किया है टिम डेविड को, लेकिन रन भी बहुत खाए हैं, फिफ्टी फोर रन तेईस बॉल में बनाया है टिम डेविड ने होल्डर के अगेंस्ट में। आंद्रे रसेल ने अट्ठाईस बॉल में दो बार आउट किया है मैथ्यू वेड को, फोर्टी सिक्स रन बनाया भी गया है इनके अगेंस्ट। इसके अलावा जॉस हेजलवुड ने रॉवेन पॉवेल को पाँच बॉल में दो बार आउट किया है। सबसे अच्छा स्टैट्स यही है।
नाथन एलिस ने नौ बॉल में दो बार निकोलस पूरन का आउट किया और मात्र दो रन बना पाए इनके अगेंस्ट। ये भी काफ़ी अच्छा स्टैट्स है। अब आगे चलते हैं, हेड टू हेड मैच देख लेते हैं टी ट्वेंटी का। लास्ट मैच जो हुआ था ऑस्ट्रेलिया ने 178 बनाया था और विंडीज वेस्ट इंडीज़ की टीम 147 ही बना पाई थी। डेविड वार्नर, टिम डेविड ने अच्छी बैटिंग की थी। यहाँ से जोनाथन चार्ल्स, ब्रैडन किंग और अल्जारी जोसेफ ने अच्छा परफॉर्मेंस किया था। 145 बनाया था विंडीज ने, ऑस्ट्रेलिया ने इसको चेस कर लिया। दो wicket Alzarri Joseph, Matthew Wade और यहाँ पे हैजलवुड ने तीन विकेट लिए थे। विंडीज ने 157 बनाया, ऑस्ट्रेलिया ने चेस कर लिया। फिर से वार्नर का नाम आया यहाँ पे। मिचेल मार्श है, जॉस हैजलवुड का फिर से नाम आया यहाँ, तीन विकेट यहाँ पे चार विकेट लिया। 199 बनाया विंडीज ने। ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे चेस नहीं कर पाई, बहुत ज़्यादा टारगेट मिल गया था रन बनाने का। पूरन यहाँ पे 21 बनाया था, मिचेल मार्श का फिर से यहाँ पे नाम आया, यहाँ पे इन्होंने विकेट भी लिया। एडम जाम्पा का फिर से नाम आया, ऊपर आया था एक विकेट और 26 रन मैथ्यू वेड ने बनाया। अब यहाँ पे चलते हैं सीधे, देख लेते हैं प्लेइंग एलेवन दोनों टीम की। वार्नर यहाँ पे ओपनिंग करेंगे, बहुत अच्छी फॉर्म में नहीं है, आपने देखा होगा डोमेस्टिक मैचेज में, जैसे कि इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी में ही फ्लॉप ही जा रहे थे। यहाँ देख सकते हो कुछ खास फॉर्म है नहीं। ट्रेविस हेड अच्छी फॉर्म में है। मिचेल मार्श आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पार्ट टाइम बॉलिंग कराते हैं, उससे भी विकेट ले सकते हैं। जॉस इंग्लिस बहुत अच्छी फॉर्म में है, ये लास्ट के दो मैच में फ्लॉप रहे लेकिन उसके पहले अच्छा किया है इन्होंने। इसके अलावा ग्लेन मैक्सवेल आपके लिए मस्ट पिक रहेंगे, मैच विनर है, ऑफ स्पिन भी कराते हैं। मैथ्यू वेड काफ़ी नीचे बैटिंग आ रही है, तो विकेट कीपिंग सेक्शन में और भी अच्छे ऑप्शन है, तो इनको आप नहीं भी ले सकते हो, हम पूरन वगैरह को ले सकते हैं अपनी टीम में। एंड मार्कस स्टोइनिस है यहाँ पे, इनकी भी अगर बात की जाए तो कई बार बॉलिंग कराते हैं, कई बार नहीं कराते हैं। बैटिंग काफ़ी नीचे आ रही है, अगर टॉप ऑर्डर में मेंशन रहेंगे तो फिर आप इनको ले सकते हो। जैसन बेहरेनडॉर्फ का बिग बैश लीग बहुत ही शानदार गया था, बहुत सारे विकेट्स इन्होंने लिए हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। एडम चाम्पा इधर में बहुत विकेट्स नहीं ले पा रहे, लेकिन एक विकेट टेकिंग बॉलर है, रिस्ट स्पिनर है, लेग स्पिन कराते हैं और बहुत विकेट्स लेते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। जॉस हेजलवुड इंपॉर्टेंट रहेंगे, हेड टू हेड में इनका नाम आया है कई जगहों पे। And Nathan Ellis death over में करते हैं, इंपॉर्टेंट है। ऑस्ट्रेलिया के आपको ज़्यादातर प्लेयर लेके चलने हैं। इसके अलावा यहाँ पे बेंच पे कुछ प्लेयर हैं, उनका रिकॉर्ड आपके सामने है। यहाँ पे काइल मेयर्स की बात करें तो काफ़ी लंबे समय से फ्लॉप जा रहे हैं। बॉलिंग एक ओवर करते हैं, पहला ओवर आके कर देते हैं, वहाँ विकेट नहीं मिलता है और बैटिंग करने आते हैं तो रन नहीं बना पाते हैं। कभी कभी कुछ रन ये इन्होंने बनाया, जैसे यहाँ पैंतीस पच्चीस, बस इतना ही है, तो इनको हम नहीं लेंगे अपनी टीम में। ब्रैडन किंग अच्छे प्लेयर हैं, बड़े बड़े इनिंग खेलते हैं, अच्छा कर सकते हैं, बट ये भी आजकल उतने कंसिस्टेंट नहीं दिखाई देते हैं। साई होप आपके लिए एक अच्छी पिक हो सकते हैं, अच्छा कर सकते हैं। इसके अलावा निकोलस पूरन आपके लिए मस्ट पिक है, बहुत अच्छी फॉर्म में, अबू धाबी में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, मतलब इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी में जो भी मैचेज अबू धाबी में होते थे वहाँ ये इन्होंने अच्छी बैटिंग की है। रॉबिन पॉवेल एक और कंसिस्टेंट प्लेयर है, वैसे डोमेस्टिक में कुछ खास किया नहीं है, लेकिन टॉप ऑर्डर कोलैप्स होता है तो ये आकर के बहुत तगड़ी बैटिंग करके चले जाते हैं, खास करके इंटरनेशनल मैचेज में।
रदरफोर्ड को हमेशा हम लोग इग्नोर करते हैं, चाहे डोमेस्टिक हो चाहे इंटरनेशनल हो, लेकिन ये जब भी बैटिंग आती है अपना काम जरूर करके जाते हैं, बीस तीस चालीस रन बना करके जाते हैं, बट इतने नीचे इनकी बैटिंग आती है कि इनको हम ले नहीं पाते हैं अपनी टीम में। आंद्रे रसेल आपके लिए मस्ट पिक है, इनका बैटिंग ऑर्डर कभी भी तीन चार पाँच कहीं भी जा सकता है, तो ये आपके लिए मस्ट पिक है। बस ये बॉलिंग से ही विकेट ले सकते हैं और लेते भी हैं। जैसन होल्डर ये भी अच्छे फॉर्म में है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मोटी आपके लिए बिल्कुल लेना ही लेना है आपको। मोटी की अगर बात की जाए बहुत विकेट्स लेते हैं, बहुत ही शानदार बॉलर है, आपको लेना चाहिए। अकील हुसैन भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, ये भी बहुत विकेट्स लेते हैं, बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं। अलजारी जोसेफ भी आपके लिए मस्ट पिक है। यानी अगर देखा जाए दोनों टीम का कंपैरिजन किया जाए तो ऑस्ट्रेलिया के पास बैट्समैन भी अच्छे हैं, बॉलर भी अच्छे हैं, ऑलराउंडर भी अच्छे हैं। लेकिन अगर वेस्ट इंडीज़ की बात की जाए तो इनके पास मेनली बॉलर बहुत अच्छे अच्छे हैं और ऑलराउंडर में भी अच्छे प्लेयर हैं, जैसे आंद्रे रसेल हो गए, जैसन होल्डर हो गए। बैट्समैन में एक निकोलस पूरन है, आप यहाँ पर देख सकते हो अच्छे में। एंड इसके अलावा किसी का कोई भरोसा नहीं है। एक रोवन पॉवेल भी हैं, ये वैसे डोमेस्टिक सीजन इनका अच्छा नहीं गया है, फॉर्म इतनी अच्छी नहीं है, बट अगर इंटरनेशनल मैच का परफॉर्मेंस देखें तो अच्छा किया है इन्होंने। बेंच पे कुछ प्लेयर हैं, उनका रिकॉर्ड आपके सामने है। बात करते हैं dream11 team की। कुछ प्लेयर मैंने ऑलरेडी लिए हुए हैं जो कि आपके लिए मस्ट पिक हैं। पूरन, जॉस इंग्लिस। जॉस इंग्लिस वही हैं, पर्थ स्कॉचर की तरफ से खेलते थे और लगातार अच्छा खेलते थे। अभी इंटरनेशनल ओडीआई में भी इन्होंने अच्छा किया है वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट में। ट्रेविस हेड, मिचेल मार्श आपके लिए इंपॉर्टेंट है, Glenn Maxwell, Andre Russell, Josh Hazlewood, Ben Dwarshuis और अलजारी जोसेफ। ये नौ प्लेयर आपके लिए मस्ट पिक हैं। बाकी जो दो प्लेयर आपको लेने हैं, एक मैं रिकमेंड करूंगा आपको यहाँ से कि सीन अबोट अगर खेलते हैं तो बिल्कुल अपनी टीम में लेकर के चलना है आपको। नाथन एलिस यहाँ पे लिखा हुआ आना अवेलेबल है, प्लेइंग इलेवन में मैंने आपको दिखाया था, तो आप कंफर्म है कि यहाँ पे सीन अबोट ही खेलेंगे इनकी जगह पे, तो ये इंपॉर्टेंट है। स्पिनर को उतने यहाँ पे विकेट्स नहीं मिलते हैं, बट एडम जाम्पा को यहाँ पे मिल सकते हैं, तो इनको आप ले सकते हो। बाकी मैंने यहाँ पे मोटी के बारे में बताया और अकील हुसैन के बारे में बताया, इनमें से भी आप किसी को ले सकते हो। फिलहाल के लिए और भी कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर लेने लायक हैं जिनको मैं लूँगा अपनी टीम में। जैसे कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पे डेविड वार्नर के साथ मैं जा रहा हूँ। वार्नर के साथ मैं इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि जो सेकंड लास्ट गेम उन्होंने खेला था वहाँ पे इन्होंने काफ़ी तेज़ बैटिंग की थी। लास्ट मैच में तो ये फ्लॉप रहे थे। तो ये एक ऐसे प्लेयर है सिंगल डबल बीच बीच में बाउंड्री वगैरह लगा करके चालीस पचास रन बना सकते हैं आसानी से, और थोड़े कंसिस्टेंट टाइप के प्लेयर हैं। ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है तो वैसा परफॉर्मेंस तो नहीं होगा जैसा यूएई में ये करके आ रहे हैं, तो यहाँ पे ये अच्छा खेलेंगे, इसलिए मैंने इनको लिया है। एंड इसके अलावा अगर आप चाहो तो यहाँ पे वार्नर की जगह पे आप किसी एक्स्ट्रा बॉलर को ले सकते हो, जाम्पा, या तो फिर यहाँ पे जैसन होल्डर का एक ऑप्शन है, इनको भी आप ट्राई कर सकते हो। ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट देंगे। एक तो ब्रैडन किंग का भी ऑप्शन है, कई बार बड़ी इनिंग खेल जाते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करूँ तो मैक्सवेल एक अच्छा ऑप्शन है।
उसकी वजह है क्योंकि सामने वाली टीम में कुछ लेफ्ट हैंडर्स हैं। जैसे कि स्टार्टिंग में ही आपको कायल मेयर्स दिखेंगे लेफ्ट हैंडर, फिर आपको निकोलस पूरन दिखेंगे लेफ्ट हैंडर। तो ये दो मेन लेफ्ट हैंडर रहेंगे जो कि एक से लेकर के पाँच के बीच में बैटिंग करने आएंगे। तो इनके अगेंस्ट में मैक्सवेल को बॉलिंग करने लगाया जा सकता है, बिकॉज यहाँ पे इनकी टीम में कोई ऑफ स्पिनर नहीं है। अगर यहाँ पे मैथ एम शॉर्ट भी वैसे अवेलेबल नहीं है, अगर ये खेलते तो ये कराते, तो इस तरीके का ऑप्शन है। बाकी यहाँ पे मार्कस स्टोइनिस की बैटिंग नीचे आएगी, बॉलिंग का कंफर्म नहीं है इसलिए मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। Captain vice captain Glenn Maxwell एक अच्छा ऑप्शन है। एंड इसके अलावा ट्रेविस हेड बहुत अच्छी फॉर्म में है, पार्ट टाइम ये भी कई बार बॉलिंग कराते हैं। पहले बॉलिंग अगर आती है ऑस्ट्रेलिया की तो यहाँ पे जॉस हेजलवुड का हेड टू हेड में बहुत तगड़ा रिकॉर्ड है। प्लस स्टार्टिंग में आकर जैसन बॉन्ड्रा बैंड्रॉफ और डेथ में आकर के सीन अबोट विकेट ले सकते हैं। फिर आप एक एक्स्ट्रा बॉलर ऐड कर सकते हो ऑस्ट्रेलिया के, जैसन होल्डर को हटा करके एडम जाम्पा को यहाँ पे ले सकते हो, एक दो विकेट ये भी ले जा सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी करिएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका host Indu Shankari signing out, bye bye.